अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप लोग सब कैसे हैं? I hope सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मेरी दुआ है कि जहाँ जहाँ मेरा ये व्लॉग देखा जाए आप सबको अल्लाह ताला बहुत सारी खुशियाँ दे, आमीन सुम्मा आमीन। और अभी मैं आई हूँ Dubai हिल्स मॉल, बहुत दिनों बाद एक व्लॉग आ रहा है मेरा आउटिंग का। और एक्चुअली होता ये है कि इतना जाना आना भी नहीं हो रहा होता डिफरेंट मॉल्स में। अभी मैं आई हूँ Dubai हिल्स मॉल और ये नया बना है, I think इसको एक दो साल हो गए हैं, लेकिन मेरा अभी तक यहाँ आना ही नहीं हुआ। और जो हमने कहा चलें बच्चों को एक डिफरेंट जगह दिखा के लाते हैं। बहुत ही वन ऑफ इट्स काइंड बनाया है, यूनिक है डेफिनेटली, हर चीज़ यहाँ पे लेटेस्ट से लेटेस्ट यूज़ हुई है। और बहुत ही ज़्यादा लोग भी थे क्योंकि वीकेंड था डेफिनेटली। असल में हम लोग ज़्यादातर जा रहे होते हैं इब्ने बतूता मॉल, जो कि मेरे घर के है भी बहुत पास और मुझे कन्वीनियंट भी रहता है वहाँ जाना आना। तो जनाब ये देखिए यहाँ पे इन्होंने बहुत बड़ा सा एक बनी का स्कल्पचर रखा हुआ है या स्टैचू कह लें आप लोग। बहुत लोग यहाँ पे पिक्चर्स ले रहे थे और हमारे बच्चों ने भी पिक्चर्स खिंचवाई यहाँ पे। अच्छा, अब इस व्लॉग में ना मेरे आपको खाना ही खाना नज़र आएगा, यानी इतना खाना इतना खाना कि बस, क्योंकि अभी यहाँ पे Dubai food festival चल रहा है और कुछ रेस्टोरेंट्स ने अपने मेन्यू में से एक आइटम ऐसा कर दिया है जिसके प्राइस टेन दरम हुए हुए थे। तो अभी मैं आई हूँ सर्कल क्रस्ट पे, यहाँ पे पिज़्ज़ा जो था इनका मार्गरीटा वाला सिर्फ टेन दरम का हुआ हुआ था, जिसकी ओरिजिनल कॉस्ट शायद थर्टी नाइन या फोर्टी दरम है, मुझे सही नहीं पता, लेकिन उसकी प्राइस टेन दरम हुई हुई है टिल TWELVE MAI। तो हम लोगों ने भी ये ट्राई किया और यकीन करें मैंने इतनी जगह का मार्गरीटा पिज़्ज़ा खाया है लेकिन मुझे नहीं पसंद आया। इनका अच्छा था, मज़े का था, यानी आप खा सकते हैं, तो बहुत अच्छा था। तो मैंने थोड़ी सी पिक्चर इसकी वीडियो भी बनाई कि जिस तरह इनकी प्रेपरेशन चल रही थी। ये सिर्फ चीज़ और सॉस होती है इसके ऊपर, लेकिन होता मज़े का। बच्चों का तो आपको पता है पिज़्ज़ा ऑल टाइम होता ही फेवरेट है। तो हमने दो, इनका शायद मीडियम पिज़्ज़ा था वो, तो मीडियम साइज़ का पिज़्ज़ा था, तो वो हमने दो ले लिए क्योंकि बच्चों को आपको एक तो पहले ही इनकी थिन क्रस्ट होती है ना, मार्गरीटा पिज़्ज़ा की थिन क्रस्ट वाला था ये। उसके बाद हम आए ओ डोनर पे। ओ डोनर में भी इनका जो है वो डोनर रैप चिकन का फिफ्टीन दरम का हुआ हुआ था, जिसकी ओरिजिनल प्राइस भी ऐसे ही फोर्टी दरम तक ही थी तकरीबन, तो वो भी उन्होंने फिफ्टीन दरम का किया हुआ था। तो हमने एक वो ले लिया ट्राई करने के लिए। अब मैं लग गई हूँ वॉफल की लाइन में, और वॉफल तो हमारी बच्चियों को बहुत ही पसंद है। तो इनके भी वॉफल्स जो कि फोर्टी दरम का एक वॉफल था वो हमने, इन्होंने हमें टेन दरम में दिया। तो हमने एक न्यूटेला, प्लेन न्यूटेला वाला वॉफल लिया और बाकी जो इनका रेगुलर जो ये दे रहे थे वो हमने तीन ले लिए। अब यकीन कर सकते हैं यानी हम कितना ज़्यादा सेव कर रहे हैं खाने पे, जो कि जिसकी रियल ओरिजिनल कॉस्ट जो है वो फोर्टी फोर्टी दरम है, वो हमें टेन दरम में मिला। और लास्ट स्टेशन हमारा था ये चाय वाला लंदन, तो इसमें भी इनकी जो समोसा चना चाट है वो टेन दरम की हुई हुई थी, जिसकी रियल कॉस्ट शायद थर्टी सिक्स दरम है। तो हमने ये जल्दी से, क्योंकि इनकी रेडी थी तो उन्होंने हमें हैंड टू हैंड दे दिया। तो ये हमारे आ गए पिज़्ज़ा, ये आ गए हमारे वॉफल, ये आ गए हमारी चाट। तो हमने अब खाना स्टार्ट किया है। इतने मज़े का पिज़्ज़ा था, आप यकीन करें।
अच्छा, ये जो मेरा व्लॉग है ना, ये फूड लवर्स बड़ा एंजॉय करने वाले हैं। तो इसमें डिफरेंट वैरायटी है खाने की। और ये देखें पिज़्ज़ा जो है ना, ये एट आउट ऑफ टेन था, अच्छा था। और ये लग इतना बड़ा रहा है, इतना बड़ा नहीं था, छोटा था, मतलब नॉर्मल साइज़ का था ना। तो बस पिज़्ज़ा बच्चे खा रहे थे, तो हमने कहा कि हम ये रैप ट्राई करते हैं। और ये रैप टेन ऑन टेन था, बहुत मज़े का था, लेकिन मुझे साइज़ थोड़ा छोटा लगा। लेकिन चलें फिफ्टीन दरम में हमने एक डिफरेंट चीज़ ट्राई कर ली। और अब आ गए हैं वॉफल निपटाने के लिए। देखिए मैंने कहा था ना बच्चों को हमारे वॉफल बहुत पसंद है, तो अनाया ने, ईमान ने अपना अपना वॉफल खाया पूरा, और अनाया को न्यूटेला वाला पसंद आया, तो मुबीन साहब ने भी स्टार्ट कर दिया बिना आसरा किए। <laughs> और ये कि थोड़ा थोड़ा सब चीज़ें टेस्ट कर रहे थे। ये चाट की क्वांटिटी भी देखें कम थी, मतलब ये कि आपको बॉक्स बड़ा लग रहा है लेकिन क्वांटिटी उसकी थोड़ी थी, लेकिन बहुत बहुत मज़े की चाट थी। तो बस थोड़ी थोड़ी चीज़ें हमने ट्राई की, बल्कि फूड कोर्ट में तो पैर रखने की जगह नहीं थी, इतना रश था। तो हमने जहाँ बैठ के खाना खाया वहाँ से हमने बर्गर्स भी लिए थे। अगर आप लोग जाएँ तो ओपोर्तो बर्गर्स हैं और उनके बर्गर्स भी टेन दरम के थे, तो हमने दो बर्गर्स वहाँ से ले लिए थे जस्ट फॉर द टेस्टिंग की एक नई डिफरेंट चीज़ को हम ट्राई करें, उसकी वीडियो क्लिप रहनी मुझसे रह गई। तो हमने पिज़्ज़ा ट्राई किया, हमने डोनर रैप ट्राई किया, और हमने वॉफल ट्राई किया, हमने चाट खाई और हमने बर्गर्स भी ट्राई किए। तो ये थोड़ी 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 यानी हमने यानी समझ लें हाफ़ हाफ बर्गर खाया होगा, चाट खाई हमने, वॉफल ट्राई किया, यानी सब खाते खाते हमारा पेट भर गया। और उसके बाद हम थोड़ा सा जाइंट मॉल गए थे, अंदर ही नीचे उनका एक सेक्शन है, वहाँ बस हमने थोड़ा सा वॉक किया। और हम अब आ गए हैं R n g. यहाँ पे अच्छी सेल लगी हुई थी और बच्चियों के लिए, बच्चों के लिए सब तरफ इनकी बहुत अच्छी सेल थी। तो मैंने ईमान के लिए यहाँ से ड्रेस लिया। मुझे यहाँ के डिज़ाइंस बड़े पसंद आते हैं, अच्छे लगते हैं मुझे ना। तो मैक्स के अलावा अगर आपको बच्चों के कपड़े लेने हैं तो आप यहाँ जा सकते हैं, बहुत अच्छे हैं। देखिए यहाँ पे कितनी ज़बरदस्त वैरायटी लेडीज़ सेक्शन में भी आई हुई है और थोड़े से प्राइस भी ड्रॉप हुए हुए थे। तो मैंने ईमान को दिलाए यहाँ से दो ड्रेसेस, तो हमें अच्छे लग रहे थे। और देखें कितने प्यारे प्यारे डिसेंट से मॉडेस्ट से कपड़े होते हैं इनके। तो अभी ईमान इस तरह की चीज़ें ज़्यादा पसंद करती हैं, फुल लेंथ वाले ड्रेसेस और ना उसको अच्छे लगते हैं ना, तो बस उनको लेके दिया हमने। और तो ये मेरे बहुत अच्छे जो है ना दो तीन ब्रांड्स हैं जहाँ से मैं ले लेती हूँ, जिसमें मैक्स है, सेंटर पॉइंट है, R n g है और एल सी वाकी की है। यहाँ पे अच्छे आपको स्टफ़ भी अच्छा होता है और लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, ड्यूरेबल होते हैं कपड़े के, आपने ले लिए ना तो अच्छे चल जाते हैं। तो बस बहुत अच्छी वैरायटी आई हुई है, मैंने कहा अपने व्यूवर्स के साथ भी मैं शेयर करूँ। और ईमान ने ड्रेस वगैरह ले लिया है अपने लिए, बस अभी हम पे करेंगे और यहाँ से निकलेंगे क्योंकि अब घर के लिए निकल रहे हैं, बहुत ज़्यादा थकावट हो गई थी। तो वॉशरूम वगैरह हमने बच्चों को कहा कि अगर यूज़ करना है तो कर लो। तो मैंने छोटी सी क्लिप यहाँ की बनाई कि इतनी ज़्यादा माशाल्लाह यहाँ सफाई और क्लीनिंग और इतना वेल ऑर्गेनाइज्ड हर चीज़ होती है। और ओवरऑल ये मॉल मुझे बहुत पसंद आया, बहुत अच्छा था। अब शायद मैं दोबारा भी यहाँ किसी दिन चक्कर लगाऊँ, लेकिन इतना फ्रीक्वेंटली नहीं निकलना होता मॉल्स वगैरह में, मेरा बहुत कम जाना होता है आ, क्योंकि ज़्यादातर करीब वाले हम लोग चले जाते हैं मॉल्स। तो बस जनाब, अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Stay tuned for more upcoming vlogs. Until my next video, खुदा हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।